नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अमर और आप देख रहे हैं Amar entertainment and teach video. दोस्तों, बहुत से लोग कहते हैं कि भारत ने शून्य के अलावा दुनिया को दिया ही क्या है। आज का यह वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है जो कहते हैं कि भारत ने शून्य के अलावा दुनिया को दिया ही क्या है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं शल्य चिकित्सा के बारे में। शल्य चिकित्सा यानी शस्त्रक्रिया या सर्जरी। शल्य चिकित्सा के जनक है ऋषि सुश्रुत, जो कि एक भारतीय है। आचार्य सुश्रुत ने आज से हजारों वर्ष पूर्व ही चिकित्सा क्षेत्र में 125 प्रकार के उपकरण बनाए। वह उपकरण आज के आधुनिक उपकरणों जैसे ही थे, जैसे छुरी, चिमटा, सुई वगैरह इत्यादि। और इसी के साथ उन्हें उन्होंने 300 प्रकार की शल्य चिकित्सा की खोज कर ली थी और उसमें महारत हासिल कर ली थी।
शल्य चिकित्सा यह भारत की देन है। अंग्रेज़ों ने भी भारत से शल्य चिकित्सा सीखी है, ना कि हमने उनसे शल्य चिकित्सा सीखी है।
ऋषि सुश्रुत की किताब Sushruta Samhita में इन सभी शल्य चिकित्साओं के बारे में विस्तार से बताया गया है।
आधुनिक प्लास्टिक सर्जरी का प्रारंभ भी प्राचीन भारतीय हिंदुओं ने किया था। ईस्वी सन सत्रह सौ बयानवे में टीपू सुल्तान की ओर
ब्रिटिश सरकार के
बीच युद्ध चल रहा था। टीपू सुल्तान के सैनिकों ने एक ब्रिटिश सैनिक का नाक काट दिया। एक साल बाद पुणे के एक हिंदू डॉक्टर ने दो ब्रिटिश डॉक्टरों के उपस्थिति में उस सैनिक के नाक की सर्जरी की और उसके नाक को नया आकार दे दिया। उस वक्त उपस्थित डॉक्टरों के नाम थे थॉमस क्रूसो और जेम्स ब्रिंडले। यह खबर उस समय के अखबार मद्रास गैजेट में भी छपी थी और सत्रह सौ चौरानवे में जेंटलमैन्स मैगजीन, जो कि लंदन की मैगजीन थी, उसमें यह बात फिर से लिखी थी लिखी गई और कहा गया कि
यह शस्त्रक्रिया का ज्ञान Sushruta Samhita से प्राप्त हुआ और भारत में प्राचीन काल से यह शस्त्रक्रिया की पद्धति का उपयोग किया जाता है।
शल्य चिकित्सा के जनक ऋषि सुश्रुत हैं, यह बात अंग्रेज भी मानते हैं। आज हमारे ही भारत के कुछ लोग हमारे ऋषियों संतों को अज्ञानी समझते हैं और अंग्रेज़ों को ज्ञानी समझते हैं। यही हमारी सबसे बड़ी भूल है। Royal Australia college of surgeon, यह मेडिकल कॉलेज ऑस्ट्रेलिया में है।
इस मेडिकल कॉलेज में ऋषि सुश्रुत का एक पुतला है। ऑस्ट्रेलिया का यह मेडिकल कॉलेज भी ऋषि सुश्रुत को शल्य चिकित्सा का जनक मानता है।